कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर मत हार ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों Class 12 के स्टूडेंट्स के डिमांड पर जो है कॉमर्स का Business Studies का जो एग्जाम होने वाला है 19 फ़रवरी का, उसका top most VVI eighty MCQ type questions लेकर आऊं, जिसके बहुत सारे क्वेश्चंस जो है आपको यहीं से डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो एक एक क्वेश्चन का आप लोग बारीकी से समझते चलिएगा ताकि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों में आपका काम आ जाए। तो चलिए एक एक क्वेश्चन को डिटेल के साथ स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का सबसे पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं स्क्रीन पर क्या लिखा गया है। ये जो क्वेश्चन है 2017-2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया है और इस बार के मॉडल पेपर में भी ये क्वेश्चन आप लोगों को दिया गया है, यानी एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा प्रबंध क्या है, प्रबंध जो है आपका विज्ञान भी है और कला भी है। ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों सही है, इसलिए आपका यहाँ पे सी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्या पूछा गया यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों प्रबंध से रिलेटेड कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन के रिलेटेड आपको कुछ बता दे रहा हूं, उसको नोट कर लीजिएगा। देखिए प्रबंध जो है आप लोग जानते हैं, प्रबंध यानी मैनेजमेंट। प्रबंध का मतलब क्या होता है, प्रबंध दूसरे व्यक्तियों से जो है कार्य कराने की कला है। ठीक है, प्रबंध जो है दूसरे व्यक्ति से कार्य कराने की क्या है, कला है। प्रबंध जो होता है संस्था के लक्ष्यों को प्राप्त करने के उद्देश्य से उद्यम संसाधनों, ठीक है, उद्यम संसाधनों को नियोजित, व्यवस्थित, प्रेरित और नियंत्रित करने की प्रक्रिया है। Management is the process of planning, organising, motivating and controlling enterprises resources and planning for the purpose of achieving goals of the organisation. याद रखिएगा। और प्रबंध के कार्य याद रखिएगा, प्रबंध के कितने कार्य है आप इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, पांच। क्या प्रबंध के जो फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट है वो क्या है, टोटल पांच है। क्या क्या है आपका, नियोजन यानी प्लानिंग, दूसरा है संगठन यानी ऑर्गेनाइजिंग, तीसरा है नियुक्तिकरण यानी स्टाफिंग, चौथा है निर्देशन यानी डायरेक्टिंग और पांच नंबर पे है नियंत्रण यानी कंट्रोलिंग। ये आप लोग याद रख के जाइएगा, सब्जेक्टिव में आप लोगों को पूछा जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आप लोग ध्यान से सुनते चलिएगा, वीडियो को स्किप नहीं करके आप लोग एक एक चीज को सुनते चलिएगा। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैं बताऊंगा जो कि आपके सब्जेक्टिव एग्जाम में भी काम आएगा। प्रथम पंक्ति के प्रबंधक किस प्रबंधकीय स्तर पर आते हैं? To which level of management do the managers of the first line belong. तो देखिए क्या बोला गया है यहाँ पे, प्रथम पंक्ति के प्रबंधक जो है प्रबंध किस प्रबंधकीय स्तर पर आते हैं। देखिए तो ये आएगा आपका निम्न स्तर पर। किस पर आएगा, निम्न स्तर पर। ये 2022 में क्वेश्चन पूछा गया। देखिए निम्न स्तर क्यों भैया, तो देखिए प्रथम पंक्ति जो है प्रबंधन किसी संगठन में प्रबंधन के सबसे निचला स्तर है और आमतौर पर जो ये होते हैं वो गैर प्रबंधन कर्मचारियों को क्या करते हैं, देखरेख के लिए इनका जिम्मेदारी होता है। किसका, जो आपका निम्न स्तर के जो है प्रबंधक होते हैं वो। ठीक है, तो प्रथम पंक्ति के प्रबंधक किस स्तर के होते हैं, निम्न स्तर के होते हैं। निम्न स्तर में कौन कौन आ जाएगा, निम्न स्तर को जो है पर्यवेक्षकीय यानी सुपरवाइजरी और परिचालन यानी ऑपरेशनल भी कहते हैं। याद रखिएगा, इसका नाम चेंज करके आपको दिया जा सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या क्वेश्चन पूछा गया देख सकते हैं।
प्रबंध कला है, ठीक है, management is an art of, ये 2022 में क्वेश्चन पूछा गया, तो management is an art of पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्वयं काम करने और दूसरों से काम लेने दोनों की जो है आपका कला है, याद रखिएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका दो मार्क्स में सब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रबंध एक पेशा है, यह कथन किसका है? Management is a profession, this statement is of, ये 2020 में क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो होगा आपका बी करेक्ट है। याद रखिएगा American management association, American management association प्रबंध एक पेशा है, ये किनका स्टेटमेंट है दिया गया? अमेरिकन जो है मैनेजमेंट एसोसिएशन का दिया गया स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, एक प्रबंधक जो है उद्देश्यों को कैसे प्राप्त करना चाहता है? How does a manager achieve his objectives. तो दोस्तों जो फाइव नंबर है इसका करेक्ट आंसर होगा option number C. Option number C जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। कुशलता एवं प्रभावपूर्णता से जो है वो जो है आपका उद्देश्यों को प्राप्त करना चाहता है, तो यानी थ्रू इफिशियंसी एंड इफेक्टिवनेस जो होगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए बीएसटी में आप लोग जो है बहुत अच्छा स्कोर करिएगा, क्योंकि पिछले साल के स्टूडेंट जो है देखिएगा आपका सब सब्जेक्ट में से ज्यादा बीएसटी में उन लोगों का मार्क्स आया था। टेंशन नहीं लेना है, एकदम आप लोगों को एक एक चीज को भर के आना है। बिजनेस से रिलेटेड है, आप लोग इतना दिन से दो साल अपना दिए हैं कॉमर्स में, तो आसानी से जो है अपने शब्दों में एग्जाम में इस सब्जेक्ट में लिख सकता है। एग्जाम में छोड़ के नहीं आना, फोड़ के आना, एकदम एक एक चीज को आप लोग को लिख के आना है, ठीक है। जो मैं डिस्कस करते जा रहा हूं बस उसे ध्यान से सुनते चलिए। भौतिक व रसायन शास्त्र के सिद्धांत अस्थायी है, प्रबंध के बारे में आपका क्या विचार है? देखो जो आपका प्रिंसिपल ऑफ फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है वो स्टेबल है, लेकिन तो फिर आपका मैनेजमेंट को लेकर आपका क्या विचार है, आप क्या ओपिनियन रखते हो वो पूछा है। तो यहाँ पे आपका जो सिक्स है इसका करेक्ट आंसर होगा अस्थायी, क्योंकि समय के साथ साथ जो है प्रबंध के विचार, प्रबंध के सिद्धांत में परिवर्तन देखा जाता है, इसलिए इसके सिद्धांत कभी भी अस्थायी नहीं होता है, ये अस्थायी होता है क्योंकि इसमें चेंजेस होते रहती है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रबंध की सामाजिक जिम्मेदारियां जो है जिम्मेदारी की कृत्रिम प्रकृति में लागू होती है। In the nature of social responsibility of management applies. तो यहाँ पे प्रबंध की सामाजिक जिम्मेदारियां की प्रकृति किस प्रकृति में लागू होती है, तो याद रखिए जैक 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो सेवन का जो है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा। विक्रेता की सावधानी का नियम जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या बोला गया, देश के विकास के लिए सबसे बड़ी आवश्यकता है, the foremost need of the development in a country is of, ठीक है। तो एट नंबर का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, कुशल प्रबंधन, ठीक है, कुशल प्रबंधन जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन है, आप जानते हैं कि आप लोग का बीएसटी में आप लोग जो है प्रथम स्तर, द्वितीय स्तर, तृतीय स्तर पढ़े हुए हैं, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है संचालक मंडल। संचालक मंडल जो है प्रबंध के अंतर्गत, डैश प्रबंध के अंतर्गत आते हैं। तो आपका यहाँ पे देखिए बात किया संचालक मंडल मतलब हो गया डायरेक्टर्स, ठीक है। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है बोल रहा है वो किस किस लेवल के अंतर्गत आते हैं, टॉप लेवल, मिडिल लेवल या लोअर लेवल। तो आपको बताना है कि किस लेवल में आएगा। तो अगर आपको आंसर याद होगा कि टॉप लेवल में क्या आता है, मिडिल लेवल में क्या आता है, लोअर लेवल में क्या आता है, तो आप इसका आंसर दे सकते हैं। अगर अभी तक आपने याद नहीं किया तो अभी जो है आपके पास समय है, समय रहते एक बार जरूर याद करने में नहीं बोल रहा, एक बार रीडिंग कर लीजिएगा ना, तो एग्जाम में जैसे ऑप्शंस दिखेगा आपको ऑप्शन में ही नजर आ जाएगा कि ये आंसर मैंने पढ़ा है, यही सही है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, जो यहाँ पे आपने देखा नाइन का, यहाँ पे होगा टॉप लेवल। यहाँ किसका बात किया है, सुपरवाइजरी था तो मैंने बताया था वो आपका जो है लोअर लेवल पे होगा, लेकिन यहाँ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का ही बात कर दिया जा रहा है, संचालक मंडल का ही बात किया जा रहा है, तो ऑफकोर्स ये किस लेवल पे आएगा, टॉप लेवल पे आएगा। किस लेवल पे आएगा, टॉप लेवल। देखिए उच्च स्तरीय प्रबंधन में इसमें कौन कौन आता है, चेयरमैन आता है, संचालक मंडल यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आता है, प्रबंधक संचालन आदि शामिल होता है। इसमें अन्य लोगों के प्रयास को आगे बढ़ाने और निर्देशित करने के लिए आवश्यक महत्वपूर्ण व्यक्तियों को क्या किया जाता है, शामिल किया जाता है, ठीक है। ये निर्देशन देने का काम करते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है, याद रखिएगा। आप लोग बताइएगा कि मिडिल लेवल पे कौन आएगा। अभी ना हम लोगों ने लोअर लेवल का भी डिस्कस किया इससे पहले, अभी हम लोगों ने टॉप लेवल का भी डिस्कस किया। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए कि मिडिल लेवल पे कौन कौन आता है, उसका एग्जांपल्स नीचे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। इससे क्या होगा, आप लोग का सब्जेक्टिव लिखने का जो है आप लोग का प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या पूछा गया, प्रबंध का सार है, the essence of management is, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है, ठीक है। तो प्रबंध का सार क्या है, ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा, समन्वय जो होगा करेक्ट आंसर होगा, कोऑर्डिनेशन जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हर बार ऑल ऑफ this टिक मत लगाइएगा, हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करना है। भारत में प्रबंधन है तो management is India, management in India is, तो भारत में प्रबंधन की क्या आवश्यकता है, अनावश्यक है, अभिलाषिता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एकदम बहुत ज्यादा जरूरी है, जब तक मैनेजमेंट नहीं होगा तो सही काम जो है सही तरीके से संभव ही नहीं होता है, ठीक है। इसलिए भारत में जो है प्रबंधन क्या है, आवश्यक है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा। बारह नंबर क्या पूछा है देखिए, प्रबंधन का कर्मचारियों को सर्वाधिक प्रेरणा देने वाला कार्य है। Maximum initiative given the functions of the management of the employee is, तो बारह नंबर का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे आपका बारह का जो है करेक्ट आंसर होगा आपका बी। हमेशा आपको क्या करना होगा, कुछ करे ना करे लेकिन कर्मचारियों को मोटिवेट करना, अभिप्रेरणा देना काफी ज्यादा जरूरी है। और मोटिवेटिंग कब होगा, जब आप उसको पद को बढ़ाइएगा, पदोन्नति कीजिएगा, ठीक है, या फिर उसको बीच बीच में ट्रेनिंग देते रहिएगा, कुछ कुछ नया स्किल्स लेते रहेगा, तब आपका वो क्या होता है, कर्मचारी मोटिवेट होता है काम को करने के लिए और जुझारू होता है ना। तो इसको याद कर लीजिएगा।
अब देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन भी जो है 22 में पूछा गया था। जॉर्ज आर टेरी के अनुसार प्रबंध के आ, कुल कार्य है, तो according to George R Terry the total function of management are, तो जॉर्ज आर टेरी के अनुसार याद रखिएगा चार, जॉर्ज आर टेरी के अनुसार कितना है फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, टोटल चार है। क्या क्या बताए थे? नियोजन करना यानी प्लानिंग, संगठन तथा समन्वय करना ऑर्गेनाइजिंग एंड कोऑर्डिनेशन, उसके बाद निर्देश निर्देशन यानी डायरेक्टिंग करना, उसके बाद चौथा नंबर क्या बताए थे वो, नियंत्रण यानी कंट्रोलिंग करना। तो ये चारों आप याद रखिएगा, ये किसका दिया द्वारा दिया गया है आपका जॉर्ज आर टेरी के द्वारा, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन नंबर 14 क्या पूछा है, क्विंटज और ओडोनल के अनुसार प्रबंध के मुख्य प्रबंध के कुल मुख्य कार्य है। तो according to Quintz and O'Donnell the total main functions of management are, तो 14 का जो है करेक्ट आंसर क्विंटज और ओडोनल के अनुसार क्या होगा, पांच जो है पांच करेक्ट होगा। आप लोग, मैंने तो जॉर्ज आर टेरी का बता दिया, आप लोग बताइए क्विंटज और ओडोनल के अनुसार वो पांच क्या है, ठीक है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में क्या पूछा गया, समन्वय स्थापित किया जाता है, ये 2018, 2019 में पूछा गया। कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश बाय, तो कोऑर्डिनेशन किसके द्वारा एस्टेब्लिश किया जाता है, तो अभी जस्ट हम लोगों ने पढ़ा क्या, उच्च स्तरीय प्रबंधन के द्वारा, टॉप लेवल मैनेजमेंट के द्वारा जो है कोऑर्डिनेशन बढ़ाने का काम किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, वैज्ञानिक प्रबंध के पिता क्या कौन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2017, 2019, 2024 के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वैज्ञानिक प्रबंध के पिता किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा टेलर को। किसे कहा जाता है, टेलर को जो है कहा जाता है वैज्ञानिक प्रबंध के पिता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 17, मानसिक क्रांति मूलाधार है, mental revolution is the essence of, तो 2016 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो 17 का जो है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा। मानसिक क्रांति का मूलाधार क्या है, मानसिक क्रांति का मूलाधार है आपका वैज्ञानिक प्रबंधन यानी साइंटिफिक मैनेजमेंट। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते क्या पूछा गया है, वैज्ञानिक प्रबंध में टेलर ने प्रयोग किए, तो जानते हैं टेलर ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किया था, इसलिए उन्हें जो है पिता के रूप में भी देखा जाता है। तो वैज्ञानिक प्रबंध में टेलर ने क्या प्रयोग किया था भैया, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। उन्होंने क्या किया था, मोशन स्टडी यानी गति का अध्ययन भी बताया था, फिर आपका थकान अध्ययन के बारे में बताया था, फिर आपका समय अध्ययन टाइम स्टडी के बारे में भी बताया था। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 18 हो गया। 19 पे चलते क्या पूछा गया, 19 नंबर भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। परंपरागत प्रबंध में श्रमिकों को मजदूरी दी जाती थी। देखिए परंपरागत जो था ना उसमें उसमें लेबर का कैटेगरी नहीं था, उसमें जो है लेबर को लेबर की तरह ही देखा जाता था, और जो लेबर था चाहे वो उसको अच्छा भी आता है, अगर उसमें स्किल भी है तो भी उसको उस बराबर से पेमेंट दे दिया जाता, तो उसको भी उस बराबर से पेमेंट दिया जाता था। लेकिन अभी के समय में देखिएगा हर एक जो है श्रमिक होता है या प्रबंधन में जितने भी श्रमिक होता है, जितना ज्यादा वो अपने में स्किल्स लाएगा उस हिसाब से उसका पेमेंट भी क्या होता है, बढ़ते जाता है। तो ट्रेडिशनल में क्या था, परंपरागत रूप में जो है आगे जो परंपरागत प्रबंधन था उसमें जो है उनका वर्कर्स का जो पेमेंट होता था वो क्या होता था, मजदूरी कम होता था, याद रखिएगा। लेकिन अभी क्या हो गया, ज्यादा, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20 में क्या पूछा गया। समय काफी कम है, काफी सारा क्वेश्चंस बताना है, इसलिए एकदम जो टू द पॉइंट है मैं वही मेन पॉइंट से बताने की कोशिश कर रहा हूं। वैज्ञानिक प्रबंध में उत्पादन होता है, production is scientific management is, ठीक है, production in scientific management is पूछा है, तो 20 नंबर का देखिए साइंटिफिक मैनेजमेंट होगा तो ऑफकोर्स है आप जो है रूल रेगुलेशन के साथ कर रहे हैं, एफिशिएंसी के साथ कर रहे हैं, मैनेजमेंट करते हुए कर रहे हैं, तो प्रोडक्शन भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो of course option number A जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 21 नंबर में क्या पूछा गया, 21 नंबर में पूछा गया वैज्ञानिक प्रबंध से श्रमिकों के कार्य के घंटे में होती है। तो कार्य के घंटे में क्या होती है, देखिए वो लोग अगर स्किल होगा तो वो लोग आप मशीन्स को भी रेगुलेट कर सकते हैं, प्रोडक्शन ज़्यादा करेंगे और समय कम लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका जो घंटे में क्या होगा, कमी होगी, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 क्या पूछा गया है, वैज्ञानिक प्रबंध से उपभोक्ताओं को by scientific management consumers are. तो देखिए साइंटिफिक मैनेजमेंट से जो है कंज्यूमर्स को क्या होता है, साइंटिफिक मैनेजमेंट होगा तो कंज्यूमर्स को कभी भी जो है लॉस नहीं, कंज्यूमर्स को जो है संतुष्टि देना पड़ता है, और कंज्यूमर की संतुष्टि के लिए जो है प्रोडक्शन लेवल को, क्वालिटी को क्या करना पड़ता है, अच्छा करना पड़ता है। तो इससे क्या होगा, अगर साइंटिफिक मैनेजमेंट होगा तो कंज्यूमर्स को फायदा होगा, यानी लाभ होता है, बेनिफिटेड होगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, वैज्ञानिक प्रबंध जो है कब प्रारंभ हुआ था, साइंटिफिक मैनेजमेंट कब इंट्रोड्यूस हुआ था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1913, याद रखिएगा 1913 में जो है वैज्ञानिक प्रबंध की शुरुआत हुई थी। आगे देखिए हेनरी फॉयल से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा और यहाँ पे भी दिया हुआ है, हेनरी फॉयल के, हेनरी फॉयल के प्रबंध के सिद्धांत है, तो कितना है अभी इनका प्रबंध के सिद्धांत टोटल 14 है, ठीक है। इसी को याद करने में बच्चों लोगों का पसीना छूट जाता है, 14 नामों को याद रखना पड़ता है, ठीक है। अब देखिए क्या बोला गया है, तो हेनरी फॉयल का जो है जन्म हुआ था, हेनरी फॉयल का कहाँ जन्म हुआ था भैया, ये भी क्वेश्चन आजकल इस बार का जो एग्जाम का पैटर्न है इसमें भी ये पूछा जा रहा है कि जो लेखक है या जो जिसके जन्म करता है उनका जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जा रहे हैं। तो इसलिए ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम के लिए, और ये क्वेश्चन 2017 में पूछा भी जा चुका है आप लोगों को, ठीक है। तो इसका याद रखिएगा फ्रांस, ऑप्शन बी जो होगा करेक्ट आंसर होगा फ्रांस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, 26, प्रशासनिक प्रबंध के प्रस्तुत करता थे, the propounded of the administrative management was. तो 26 का जो है करेक्ट आंसर होगा फॉयल, क्या होगा, हेनरी फॉयल ही जो होगा आपका करेक्ट आंसर होगा। स्पेलिंग जो है यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, फॉयल होगा, ठीक है, हेनरी फॉयल ही जो होगा करेक्ट आंसर होगा। प्रबंध के सिद्धांत है, तो प्रबंध के सिद्धांत कैसे है भैया, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट कैसे किस टाइप का होता है, तो प्रिंसिपल मैनेजमेंट जो होता है आपका गतिशील भी होता है, लोचशील भी होता है, समय समय पर चेंज करना पड़ता है, यानी लोचशील होता है, फ्लेक्सिबल होता है, और कई कई जगह पे इसका रूल इंप्लीमेंट हर जगह पे देखने को मिलता है, यानी ये तीनों का तीनों सही है, ऑल ऑफ दिस जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो 27 का जो है ऑल ऑफ दिस जो होगा करेक्ट आंसर होगा। समय के साथ जो है आपका कुछ ना कुछ देखने को ही मिलता है, इसलिए सारा ऑप्शन सही था। क्वेश्चन नंबर 28, एक कार्य के निष्पादन के लिए प्रबंध का सर्वोत्तम संस्था जो है ढूंढना चाहिए। वैज्ञानिक प्रबंध का कौन सा सिद्धांत इस पंक्ति की व्याख्या करता है? तो आपको ये जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है इस स्टेटमेंट को पढ़ना है और सर्वोत्तम रास्ता ढूंढना चाहिए। ये कौन सा यहाँ पे जो आपका स्टडी लिखा गया उसमें फिट बैठता है। तो आप लोग को ये सभी स्टडी पढ़ के जाना है, मैं पहले बता दे रहा हूँ। आपके पास बुक है, अभी जस्ट आप लोग जो है समय अध्ययन, गति अध्ययन, थकान अध्ययन, विधि अध्ययन, ये सब पढ़ के जाइएगा। अभी सर्वोत्तम रास्ता का जो बात कर रहे हैं तो इसमें विधि का बात कर रहे हैं, सर्वोत्तम रास्ता का बात कर रहे हैं तो हम इसमें क्या बात करें, विधि का बात करें, वन बेस्ट वे का बात करें, तो इसमें आएगा विधि अध्ययन जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने सोचा है विधि अध्ययन, ऑप्शन जो डी है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए 28 के बाद 29 नंबर देख लेते हैं क्या बोला गया। निम्नलिखित में से कौन सा कथन कार्य का विभाजन, ठीक है, कार्य का विभाजन that means division of work सिद्धांत का जो है सबसे अच्छा वर्णन करता है। ये 2022 में ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो 29 का जो है करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा छोटे छोटे भागों में विभाजित, ऑप्शन ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा। कार्य को अगर छोटे छोटे भागों में विभाजित कर देते हैं तो यहाँ पे वो क्या किससे आएगा, डिवीजन ऑफ वर्क के अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 29 का ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Henri Fayol was a dash, Henri Fayol क्या थे, 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो 30 नंबर का जो है करेक्ट आंसर होगा, वो एक्चुअली में शुरू में क्या थे, एक माइनिंग इंजीनियर थे। हेनरी फॉयल जो है मैनेजमेंट के बारे में तो बाद में बात करते हैं, लेकिन वो स्टार्टिंग में जब थे तो वो क्या थे, एक माइनिंग इंजीनियर थे, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, नवीन आर्थिक नीति कब घोषित हुई थी? तो आप जानते हैं ये 2016, 17 और 19, ये इतना बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, यानी इस बार भी ये क्वेश्चन रिपीट होने की काफी ज्यादा संभावना है। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी कब इंट्रोड्यूस हुआ था इंडिया में? याद रखिएगा जुलाई 1991 में इंट्रोड्यूस हुआ था, ठीक है। एलपीजी पढ़े ना, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, याद रख लीजिएगा इस डेट को। 32 नंबर देख सकते हैं क्या पूछा गया है, व्यवसाय के आर्थिक वातावरण को प्रभावित करता है, business economic environment is influenced by, 16, 17, 22, इतना बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका 32 नंबर का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, 32 का आप देख रहे हैं इकोनॉमिक पॉलिसी ये भी सही है, आर्थिक प्रणाली भी, ठीक है, और आर्थिक विकास भी, ऑल ऑफ दिस जो होगा आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ये सभी चीजें जो है प्रभावित करती है आर्थिक आर्थिक वातावरण को, व्यवसाय के आर्थिक वातावरण को जो है, बिजनेस का इकोनॉमिक एनवायरनमेंट को जो है किस किस चीजों से इन्फ्लुएंस होता है, ये जितना भी ऑप्शंस दिया था वो सभी करेक्ट है। याद रखिएगा ये आपको पॉइंट वाइज जो है एग्जाम में लिखने में भी मदद करेगा। न, नवीन आर्थिक नीति के नीति के प्रमुख अंग है, main components of new economic policy are, तो यहाँ पे 2016 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो 33 का जो है आपका इसमें तीनों आया था ना, मैंने बात किया ना 1991 में, तो आपका एलपीजी आया था, यानी एल का मतलब हो गया लिबरलाइजेशन, जी का मतलब हो गया ग्लोबलाइजेशन और पी का मतलब हो गया प्राइवेटाइजेशन, उदारीकरण, वैश्वीकरण और निजीकरण, यानी ऑल ऑफ दिस जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
देखिए भारत में उदारीकरण की नीति रही है, पहले पहले का पता नहीं, लेकिन अभी के समय में जो है वो उदारीकरण क्या है आपका सक्सेसफुल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 35, भारत सरकार नियंत्रण व प्रबंध में कमी करती है, government reduce control and restrictions in, 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो 35 का ऑप्शन ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ये क्या करती है, नियंत्रण और प्रबंध में कमी कर, कब किया गया था, जैसे आगे के समय में लोगों को क्या करना पड़ता था, आगे के उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले अगर देखिएगा तो उसमें जो औद्योगिक नीति था उसमें क्या लोगों को लाइसेंस लेना पड़ता था, लोगों को जो है ज़्यादा टैक्स पे करना, बाहरी कंपनी जो आती थी उनको ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ता था, ठीक है, लाइसेंस भी लेना पड़ता था। लेकिन अभी के समय में जो है वो जो जितना भी रूल रेगुलेशन था बहुत स्ट्रिक्ट था, इसलिए बाहर की कंपनियां जो यहाँ का आकर जो है कंपनी को स्टार्टअप स्टार्ट नहीं करना चाहती थी। लेकिन जब उन्नीस सौ इक्यानवे में आपका एलपीजी आया तो उसके बाद जो है आपका इसमें क्या हो गया, कमी किया गया था, प्रबंध की नीतियों में क्या किया गया था, कमी किया गया था, तभी जो है आपका उदारीकरण में क्या हुआ था, सुधार हुआ था। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, उदारीकरण लिबरलाइजेशन। छत्तीस नंबर में पूछा गया इनमें से कौन सी व्यावसायिक वातावरण की विशेषता नहीं है, which of the following is not characteristic of business environment. तो 36 का जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, 36 का करेक्ट आंसर होगा आपका बी जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, कर्मचारी, ठीक है। कर्मचारी जो व्यावसायिक वातावरण की विशेषता के अंतर्गत ये वाला जो दिया गया उसमें नहीं आएगा, ठीक है, वो स्टाफिंग वगैरह पे आता है, ठीक है। स्टाफिंग आप लोग पढ़े होंगे, स्टाफिंग से रिलेटेड आप लोग याद करके जाइएगा, स्टाफिंग का जितना भी आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा है, निम्न में से कौन सा आर्थिक वातावरण का घटक है, which of the following is a component of economic environment, ठीक है। 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, बचत तथा निवेश दरें, rates of savings and investment जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। 37 के बाद 38 पे चलते हैं, क्या बोला गया देखिए, नियोजन होता है, प्लानिंग इज, तो 38 का करेक्ट आंसर होगा शॉर्ट टर्म, मिडिल टर्म और लॉन्ग टर्म, तीनों ही करेक्ट है, यानी all of all for all terms होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। 39 नंबर पे चलते हैं, नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, तो यह कथन किसका है, ये 2021 में क्वेश्चन पूछा गया। तो नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, एलन, ठीक है, एलन जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, याद रखिएगा नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा है, वो किसका स्टेटमेंट है, एलन का जो है स्टेटमेंट है, इसको याद रख लीजिएगा, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 40, जॉर्ज आर टेरी के अनुसार नियोजन के प्रकार है, according to George R Terry the types of planning are. तो 2016 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, 40 का जो है करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, 4 जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
इकतालीस नंबर पे पूछा क्या गया है, नियोजन आधारित होता है, प्लानिंग बेस्ड ऑन, 2022 में क्वेश्चन पूछा गया। इकतालीस का जो है करेक्ट आंसर होगा आपका बी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, फ्यूचर के लिए, भविष्य के लिए, ठीक है, यहाँ पे आपका बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, प्लानिंग इज, प्लानिंग क्या होता है? तो प्लानिंग क्या है, किसी भी चीज़ को करने से पहले अगर हम प्लानिंग करेंगे तभी ना वो सक्सेस होगा। अचानक से किसी चीज़ को हम कर देंगे तो उसमें हड़बड़ी में गड़बड़ी होता है, यानी प्लानिंग किसी भी चीज़ को करने के लिए क्या है, आवश्यक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, नेसेसरी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तियालीस में क्या पूछा गया, नियोजन सभी प्रबंधकीय क्रियाओं का है, of all marginal activities planning is the, 2021 में ये क्वेश्चन पूछा गया। तो तियालीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, याद रखिएगा beginning and the end. Next question की ओर चलते हैं। प्लानिंग है, नियोजन क्या है? तो नियोजन क्या है भैया, तो 44 का यहाँ पे जितना भी ऑप्शंस देख रहे हैं ये लक्ष्य अभिमुखी भी है, उद्देश्य अभिमुखी भी है और मानसिक प्रक्रिया भी है। ऑल ऑफ दिस जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक अच्छी योजना होती है, अ गुड प्लान इज, तो एक अच्छी योजना क्या होती है? एक अच्छी योजना वो होती है जिसे समय के साथ क्या किया जा सकता है, चेंजेस लाया जा सके, यानी फ्लेक्सिबल हो सके। तो एक अच्छी योजना वही होती है जो फ्लेक्सिबल होती है, लोचदार होती है। 46 नंबर क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सी नियोजन, ठीक है, की सीमा नहीं है, which of the following is not limitation of planning. तो 46 का जो है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, नियंत्रण का आधार, बेसिक बेसिस ऑफ कंट्रोल जो होगा करेक्ट आंसर होगा। 47 नंबर पे चलते हैं, बाजार बजट का अर्थ है, तो बजट का अर्थ क्या है भैया? तो 47 आप लोग इकोनॉमिक्स में भी पढ़े, बजट का अर्थ जो होता है आपका ऑप्शन डी जो होगा करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे, ठीक है। अपेक्षित परिणामों का अंकों में वितरण जो होगा, statement of expected result in numerical terms जो होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, 48 का करेक्ट आंसर क्या होगा? मानव संसाधन जो है प्रबंध में सम्मिलित है, ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट इंक्लूड्स। तो 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये देखिए ह्यूमन रिसोर्स के रूप में हम लोग भर्ती भी करते हैं, चयन भी करते हैं और प्रशिक्षण देने का भी काम करते हैं। ऑल ऑफ दिस जो होगा करेक्ट आंसर होगा। 49 नंबर पे चलते हैं। स्टाफिंग, नियुक्तिकरण स्टाफिंग क्या है? तो स्टाफिंग को आपको सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों में पूछा जाएगा, तो आप लोग उसको कर लीजिएगा। नियुक्तिकरण का अर्थ क्या होता है? तो 49 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। उपरोक्त सभी all of the above, part of organisation भी सही है, कर्मचारियों का प्रबंधन भी सही है, आपका प्रबंध का कार्य भी सही है, ठीक है, उपरोक्त सभी करेक्ट होगा। 50 नंबर क्वेश्चन चलते हैं, क्या पूछेंगे? कर्मचारियों का प्रशिक्षण है, एम्प्लॉयज ट्रेनिंग इज, तो कर्मचारियों का प्रशिक्षण क्या है? देखिए समय समय पर कर्मचारियों को प्रशिक्षण देना चाहिए क्योंकि नया नया टेक्निक्स आ रहा है, अगर उससे रूबरू नहीं होंगे तो आपका प्रोडक्शन यूनिट अच्छा नहीं हो पाएगा, ठीक है। समय समय पर आप डिलीवरी नहीं कर पाएंगे, आप उपभोक्ताओं की रुचि को जो है संतुष्ट नहीं कर पाएंगे, तो यानी दैट मीन्स ये क्या है, जरूरी है, आवश्यक है, ठीक है।
तो इस तरह से अभी तक हम लोगों ने पचास क्वेश्चन किया और फटाफट से और तीस क्वेश्चन को कर लेते हैं हम लोग। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, क्या पूछा गया, अच्छे ब्रांड की विशेषताएं हैं, the characteristics of good brand are. तो दोस्तों अभी तक जो आप लोगों ने 50 क्वेश्चन किया उसमें कितना आंसर सही हुआ वो कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अभी जो क्वेश्चन पूछा गया अच्छे ब्रांड की विशेषताएं हैं, तो अच्छे ब्रांड की विशेषता क्या होती है, तो यहाँ पे आपका सूक्ष्म नाम भी होता है उसका, देखिएगा एकदम शॉर्ट में नाम होता है, फट से लोगों को शॉर्ट में नाम होगा तो जल्दी याद भी होगा और देखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव भी होता है, डिजाइन वाला होता है, लोगो देखें ना किस तरह से होता है। तो ये ऑल ऑफ दिस जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते क्या पूछा गया, अभी जस्ट हम लोगों ने डिस्कस किया वित्तीय प्रबंध क्या है, तो वित्तीय प्रबंध कला और विज्ञान दोनों ऑप्शन सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देख सकते हैं क्या पूछा गया, प्रशिक्षण की विधियां हैं, तो प्रशिक्षण की विधियां जो है क्या होगा, इसमें जितना भी ऑप्शन दिया वो सभी करेक्ट है आपका। यहाँ पे जॉब रोटेशन भी होता है, ऑन द जॉब ट्रेनिंग भी होता है, ठीक है, प्रशिक्षुता की आपका प्रशिक्षण भी होता है, अप्रेंटिस भी होता है ट्रेनिंग में। तो यहाँ पे ऑल ऑफ दिस जो होगा तीन का करेक्ट आंसर होगा, यहाँ पे डी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। चार नंबर पे चलते क्या बोला गया है, भरापरण का प्रभावशाली होना होने के लिए उत्तरदायित्व के साथ होना आवश्यक है। तो यहाँ पे जो है चार नंबर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अधिकार, अथॉरिटी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। प्रबंध का सार है, तो प्रबंध का सार क्या है भैया, तो पांच नंबर का जो है करेक्ट आंसर होगा आपका समन्वय, कोऑर्डिनेशन जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया छह नंबर पे, प्रबंध का मुख्य उद्देश्य है, the main objective of management is, तो सिक्स का करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। न्यूनतम लागत में अधिकतम उत्पादन जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, हेनरी फेयोल का सिद्धांत जस्ट अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, कितना है टोटल आपका फोर्टीन है, करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, एट नंबर में क्या पूछा गया, नए नए आर्थिक नीति का मुख्य अंग है, तो नए आर्थिक नीति का मुख्य अंग क्या होता है आपका, मैंने बताया था जुलाई 1991 में क्या आया था, एलपीजी आया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। तो यहाँ पे इनमें से सभी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या पूछा गया, नियोजन भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया पिंजरा, जस्ट अभी हम लोग डिस्कस किया, क्या होगा, एल जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, गलत गलत संगठन संरचना व्यावसायिक निष्पादन को रोकती है, यहां तक कि उसे नष्ट कर देती है, ये स्टेटमेंट किसका है, ठीक है, ये स्टेटमेंट किसका है, क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन नंबर टेन का जो है करेक्ट आंसर होगा आपका ड्रकर जो होगा करेक्ट आंसर होगा, क्या होगा, ड्रकर जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मानसिक क्रांति का मूलाधार क्या है, ठीक है, तो मानसिक क्रांति का मूलाधार जो होगा आपका यहाँ पे क्या होगा, ग्यारह का जो है करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे आपका वैज्ञानिक प्रबंधन का, ऑप्शन ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, भरापरण किया जा सकता है, तो भरापरण जो है किया जा सकता है, डेलीगेशन जो है can be done, option number जो है बारह का करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर ए अधिकार अथॉरिटी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, प्रबंधन कला है, तो प्रबंधन कला है क्या, किस चीज का कला है, दूसरे से जो है क्या करने का, थर्टीन नंबर जो पूछा है प्रबंधन कला है किस चीज का, स्वयं काम करने का भी और दूसरे से काम लेने का भी, तो ऑप्शन नंबर सी जो दिया गया आपका बिल्कुल करेक्ट है। स्वयं काम करने का लिए भी आपको पास मैनेजमेंट स्किल होना चाहिए और दूसरे से काम लेने का वो तो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, मानव संसाधन जो है प्रबंधनों में सम्मिलित है। तो मानव संसाधन प्रबंधन में क्या सम्मिलित है भैया? तो 14 का जो है आप जो देख पा रहे हैं यहाँ पे भर्ती भी होता है, चयन भी करते हैं, प्रशिक्षण भी देते हैं। ऑप्शन डी जो होगा करेक्ट आंसर होगा all of this. Question number 15 देख सकते हैं क्या बोला गया, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम प्रभावी है, consumer protection act is effective in India जो है इफेक्टिव फॉर्म के रूप में कब आया था? तो 15 का याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा, 15 अप्रैल 1897 जो 1887 जो होगा आपका करेक्ट आंसर होगा option number B. Question number 16 क्या पूछा गया है, कर्मचारियों के विकास में सम्मिलित है। तो कर्मचारियों के विकास में क्या सम्मिलित है भैया? तो ऑप्शन नंबर जो है आपका डी करेक्ट हो जाएगा। उस कर्मचारी का विकास तभी होगा जब आप उसको पदोन्नति दीजिएगा, प्रमोशन कीजिएगा, या अगर यहाँ पे आपका वो बहुत ज़्यादा स्किल अच्छा हो चुका है तो वो और कुछ बाहर से अच्छा कुछ दिनों के लिए सीख के है तो आप उसका ट्रांसफर स्थानांतरण भी करते हैं, या फिर उसके नया स्किल्स लाने के लिए उसको क्या देते हैं, समय समय पर आप ट्रेनिंग भी देते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका सब्जेक्टिव में भी आएगा कि कर्मचारियों के विकास में क्या क्या सम्मिलित होता है वर्णन करें, तो आप इसको लिख दीजिएगा। प्रमोशन देना होता है, ट्रांसफर भी करते हैं, समय समय पर उसको ट्रेनिंग भी देना पड़ता है। तो ऑल ऑफ this जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 17 देख लीजिए क्या पूछा है, इस चैप्टर से क्वेश्चन तो आपका आएगा, ठीक है। डायरेक्टिंग होगा, मैनेजमेंट लिखा गया, निर्देशन के तहत एलिमेंट्स ऑफ डायरेक्टिंग पूछा गया, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, 17 का भी जो है correct answer all of this होगा। सुपरविजन भी करते हैं डायरेक्टिंग में, लोगों को मोटिवेशन का भी काम मोटिवेशन का भी काम करते हैं और लीडरशिप का भी। तो ऑप्शन डी जो होगा करेक्ट आंसर होगा all of this. Question number 18 पे चलते क्या बोला गया, भारत में मुद्रा बाजार का नियंत्रण कौन करता है, who control the money market in India. तो 18 का जो है करेक्ट आंसर होगा आरबीआई, ठीक है। मनी मार्केट को कंट्रोल कौन करता है, आरबीआई करता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे बताइएगा तो फिर सेबी किस चीज को कंट्रोल करता है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, और सेबी का फुल फॉर्म बताइएगा, कितने सारे बच्चे जानते हैं। सेबी से रिलेटेड सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, आप लोग करके जाइएगा, मैं बार बार बता रहा हूँ, अगर आप लोग का डिमांड रहेगा तो सब्जेक्टिव का भी कोशिश करेंगे जल्द आने का। अंगूरी बेल जो है संदेश वहन होता है, तो ये जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है जैक बोर्ड के लिए, और आपका बीएसटी में क्वेश्चन अधिकतर पूछा जाता है। तो 19 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, अनौपचारिक जो होगा करेक्ट आंसर होगा, इनफॉर्मल जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलता है 20 नंबर पे, एक अच्छी योजना होती है, तो एक अच्छी योजना कैसी होती है, तो 20 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लोचपूर्ण होती है, मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, प्रभावी संदेश वहन में भाषा का उपयोग नहीं होना चाहिए। देखिए कोई भी चीज़ रहे, चाहे आप कहीं पे भी जाए, जब भी हम संप्रेषण करते हैं तो अभद्र या अस्पष्ट भाषा का हम लोग कभी भी इस्तेमाल नहीं करते, एकदम फॉर्मल होना चाहिए, अच्छा भाषा होना चाहिए। तो अस्पष्ट भाषा नहीं पूछा है तो अस्पष्ट भाषा नहीं होना चाहिए, ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या चलता है, 22 पे क्या पूछा गया, एक व्यावसायिक उपक्रम के में जो है नियंत्रण की आवश्यकता होती है। In business enterprises controlling needed. तो 22 का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा निरंतर होना चाहिए, कंटिन्यूअसली होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते 23 में बोला गया वित्त प्रबंधन का मुख्य कार्य है। तो 23 का जो है करेक्ट आंसर होगा आपका मुख्य कार्य में क्या आएगा, वित्त नियोजन भी आ जाएगा, कोषों का प्राप्त करना भी आ जाएगा, शुद्ध लाभ का आवंटन भी आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो होगा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 पे क्या बोला गया, वित्त का सबसे सस्ता स्रोत है। तो वित्त का सबसे सस्ता स्रोत क्या है भैया, तो वित्त का सबसे सस्ता स्रोत है रिटेन्ड अर्निंग, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेबी, देखिए सेबी वाला पूछ दिया ना, सेबी से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा ही। तो सेबी का स्थापना कब हुई थी, तो याद रखिएगा 25 नंबर जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर होगा 1992 जो होगा बिल्कुल करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 26 में क्या पूछा गया है, नवीन निर्गमित अंशों का व्यवहार डैश में करता है। तो 26 का जो है करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राथमिक बाजार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, सबसे अधिक व्यापक क्षेत्र किसका है। तो एकदम लास्ट में आप लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा होगा जिसमें सेबी के बारे में, पैकेजिंग के बारे में दिया हुआ। तो यहाँ पैकेजिंग जो होगा आपका सबसे व्यापक क्षेत्र किसका होता है, इसमें से पैकेजिंग का होता है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे याद रखिएगा पैकेजिंग जो होगा आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उपभोक्ता विवाद निवारण एजेंसी है, तो consumer dispute settlement agencies are. तो 28 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, डिस्ट्रिक्ट फॉर्म भी आ जाएगा, स्टेट कमीशन और नेशनल कमीशन, ये सभी आएगा। ऑल ऑफ this जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 29 नंबर देख सकते हैं क्या बोला जा रहा है, नियंत्रण का संबंध है, कंट्रोल is related to. तो नियंत्रण का किससे संबंध है, तो याद रखिएगा आपका 29 का जो है नियंत्रण रिजल्ट्स पे जो है आपका नियंत्रण किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 30 नंबर पे क्या बोला गया, नेता में होता है लीडर्स पोजेस। तो नेता में क्या होना जरूरी है, एक नेता वही होगा जिसमें ये जितना भी गुण दिया गया सभी गुण होना चाहिए, बुद्धिमत्ता भी होना चाहिए, आगे की दूरदर्शिता भी होना चाहिए, आगे कैसे काम करे, क्या चीज़ करे कि और अच्छा रहे, भविष्य के लेकर सोचना चाहिए। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कि उसी में जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस भी होना चाहिए, नहीं ये चीज़ होगा तभी ना आगे के लोगों को मोटिवेट करेंगे। तो यानी एक अच्छे नेता में जो है ये सभी गुण होना चाहिए। ऑल ऑफ this जो होगा करेक्ट आंसर होगा। तो आशा करते हैं दोस्तों अभी तक आप लोगों ने जो है इस तीस क्वेश्चन को कर लिया। ये क्वेश्चन आपके मॉडल पेपर में भी दिए हुए हैं। तो आप लोगों ने जो है पचास प्लस तीस यानी टोटल अस्सी क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लिया। आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो नीचे कमेंट करके बताइएगा। क्या आप लोग और भी चाहते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन, वो भी नीचे कमेंट करके बताइएगा। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आएगा। पसंद आए तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।